नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Shiva online classes में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Cantonment Board Almora में निकली हुई भर्ती के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पर आपके लिए एलडीसी क्लर्क की भर्ती निकली हुई है, लोअर डिवीजन क्लर्क की, और आपके लिए मैं इस वीडियो में दोस्तों पूरा प्रूफ दिखाने वाला हूँ। आपके लिए ऑफिशियल वेबसाइट पर ऑफिशियल नोटिस डाउनलोड करके दिखाऊंगा और आपके लिए इस भर्ती के बारे में पूरी डिटेल देने वाला हूँ। तो दोस्तों आप देखेंगे यहाँ पे advertisement for the post of junior clerk. अगर हम दोस्तों इसको क्लिक करते हैं तो हमारे सामने कुछ इस तरह से ये जो नोटिस है वो डाउनलोड होकर सामने आ जाएगा। तो दोस्तों नोटिस डाउनलोड हो रहा है और नोटिस को डाउनलोड होने दो, तब तक दोस्तों आपसे मेरी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel Shiva online classes को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो दोस्तों ये नोटिस 5 अगस्त 2020 के लिए Cantonment Board Almora, यानी कि दोस्तों अल्मोड़ा में जो Cantonment Board है उसके लिए यहाँ पर जो क्लर्क की पोस्ट के लिए वैकेंसीज निकली हैं उसके लिए दोस्तों ये 5 अगस्त के लिए नोटिस जारी कर दिया गया था। ठीक है, अभी आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पे इस भर्ती की जो एप्लीकेशन, ऑनलाइन एप्लीकेशन है वो 20 अगस्त 2020 से स्टार्ट हो चुके हैं और इसकी लास्ट डेट होगी दोस्तों 29 सितंबर 2020। और आपके लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन फिलअप करनी होगी कैंटोनमेंट बोर्ड डॉट ऑर्गेनाइजेशन के इस वेबसाइट पे जाके W W W dot cantonment board recruit dot O R G पे जाके आप इस भर्ती के लिए अप्लाई कर पाएंगे। ठीक है, उसके बाद में दोस्तों ये जो भर्ती है वो ऑल इंडिया भर्ती है। आपके लिए आपका सिलेक्शन प्रोसीजर क्या होगा और जो जो रिक्वायरमेंट आपकी होगी मैं आपके लिए इस वीडियो में पूरी दिखाने वाला हूँ। तो आपको सबसे पहले मैं ये दिखा दूं दोस्तों कि आपके लिए कि ये जो भर्ती है वो ऑल इंडिया बेसिस पे भर्ती है, मतलब इंडिया के आप किसी भी स्टेट के रहने वाले हैं तो आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में आप देख सकते हैं दोस्तों, the candidate must be citizen of India. इसका मतलब यह है कि आप इंडिया के किसी के किसी भी स्टेट में रहने वाले हैं तो आप इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपका जो जनरल कंडीशंस हैं वो पूरी की पूरी यहाँ पर दी गई हैं दोस्तों। यहाँ पर आपका दिया गया है डॉक्यूमेंट्स कौन-कौन से आपके लिए रिक्वायर्ड होंगे। ठीक है, तो इस भर्ती में एप्लीकेशन आपके लिए फिलअप करने के लिए आपके पास में जो जो डॉक्यूमेंट होना चाहिए वो ये है computer generated application form duly sign by the candidates. उसके बाद में दोस्तों है आपका certificate of date of birth, two latest colour photograph size photograph, original certificate of requisite academic qualification with detail marks, caste oblique disability certificate. ठीक है, अगर आपके पास में एलिजिबल रिक्वायर्ड है तो। तो दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं कि यहाँ पर दोस्तों आपकी जो एज लिमिट होगी वो क्या होगी। ठीक है, तो मेल और फीमेल दोनों ही इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। और आपकी जो एज लिमिट होगी इस भर्ती के लिए वो है दोस्तों आपकी 18 से 25 साल। ठीक है, मोड ऑफ एप्लीकेशन फॉर्म ये दिया गया है, ऑनलाइन आपका मोड ऑफ एप्लीकेशन होगा आपके लिए इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके, जो कि मैं पहले आपको बता चुका हूँ, उस पर जाके आपको ये एप्लीकेशन फिलअप करनी है, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों सिलेबस ऑफ एग्जामिनेशन आपका ये दिया गया है। उसके बाद में आपका जो स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन है वो है आपका जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग, 25 क्वेश्चंस आएंगे 25 नंबर के। उसके बाद में general awareness and computer test 25 questions होंगे 25 नंबर के। न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड होगा आपका 25 नंबर का और इंग्लिश कंप्रिहेंशन होगी आपकी 25 नंबर की, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आपकी जो पोस्ट कोड है वो 1 है, पोस्ट नेम है आपका जूनियर क्लर्क, ठीक है। और इसके लिए मोड ऑफ सिलेक्शन है आपका multiple choice objective type examination 100 questions, duration होगी 90 मिनट्स की। उसके बाद में आपका स्किल टेस्ट होगा, क्योंकि यहाँ पर ये क्लर्क की पोस्ट है तो आपका स्किल टेस्ट होना जरूरी है। तो the skill oblique typing test will be of qualifying nature, details in point number 2, ठीक है। तो आपका ये हो गया दोस्तों mode of selection, post name आपका हो गया जूनियर क्लर्क। और आपकी जो एज लिमिट है दोस्तों वो है यहाँ पे 18 से 25 साल, 5 years of age relaxation for SC category candidates. तो यहाँ पर ये जूनियर क्लर्क की जो वैकेंसीज निकली हुई हैं इसके लिए आपकी जो एज लिमिट होगी वो 18 से 25 साल होगी और एससी के जो कैंडिडेट्स होंगे उनके लिए 5 ईयर का रिलैक्सेशन मिलेगा। मतलब 18 से 30 साल के बीच में अगर आपकी एज है तो आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों हम बात कर लेते हैं, यहाँ पर मेन पॉइंट्स पे आ जाते हैं अपने। तो आपका सबसे बड़ा मेन पॉइंट ये है दोस्तों कि इस भर्ती की ऑनलाइन एप्लीकेशन 20 अगस्त 2020 से 29 सितंबर 2020 तक अप्लाई कर सकते हैं आप। कोई भी आपकी ऑफलाइन एप्लीकेशन एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा, आपको केवल ऑनलाइन ही एप्लीकेशन सबमिट करना होगा। अभी हम बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पर सीरियल नंबर 1 पे आप देखेंगे नंबर 1 नेम ऑफ पोस्ट आपकी जूनियर क्लर्क है, नंबर ऑफ पोस्ट है दोस्तों आपकी 1। यहाँ पर केवल जो क्लर्क की भर्ती है तो वो केवल एक भर्ती होगी दोस्तों, मतलब एक ही पोस्ट के लिए भर्ती की जाएगी यहाँ पे, जिसका नाम है जूनियर क्लर्क। वैकेंसीज भी आपके यहाँ पर नंबर ऑफ पोस्ट एक ही है। कैटेगरी आपकी ऐसी है दोस्तों। इस भर्ती मैं आपके लिए साफ-साफ बता देना चाहता हूँ, कोई भी आपको डाउट में नहीं रखूँगा। यहाँ पर आप देखेंगे कि कैटेगरी में एससी लिखा है, तो दोस्तों ये जो भर्ती है वो रिजर्व्ड है एससी कैंडिडेट्स के लिए। अगर आप एससी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तभी आप इस भर्ती में अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। पे बैंड आपका 5200 से 20200 होगा, पे लेवल आपका 2 होगा। उसके बाद में एज लिमिट आपकी 18 से 25 साल होनी चाहिए और आपकी मिनिमम क्वालिफिकेशन इंटरमीडिएट होना चाहिए, computer knowledge with basic computer certificate, English typing must होनी चाहिए आपके पास में, हिंदी टाइपिंग डिजायरेबल, मतलब आपको इंग्लिश टाइपिंग 100% आना ही चाहिए और अगर हिंदी टाइपिंग भी आती है तो अच्छी बात है, नहीं आती है तो कोई बात नहीं है, ठीक है। तो यही था दोस्तों इस भर्ती में, इस वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे YouTube channel ShivaOnline CLASSES को सब्सक्राइब जरूर करें। तो दोस्तों आज की वीडियो मैंने आपके लिए ऑफिशियल वेबसाइट पे लेके आपके लिए बताया है। तो नेक्स्ट वीडियो जो मेरी आएगी दोस्तों उसमें मैं आपके लिए बताऊंगा कि आपके लिए इस भर्ती में ऑनलाइन अप्लाई कैसे करना है, ठीक है। तो सबसे पहले आपके लिए दोस्तों अगर आप ऑनलाइन अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको करना क्या होगा, यहाँ पर दोस्तों आप दिया हुआ है वेबसाइट का नाम दिया गया है यहाँ पर W W W dot cantonment board recruit dot O R G. आपके लिए इस वेबसाइट पर जाकर आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन फिलअप करना है। लेकिन फिर भी अगर आप चाहते हैं आपको एप्लीकेशन फिलअप करने में कोई प्रॉब्लम आए, या आप ये चाहते हैं कि मैं एप्लीकेशन फिलअप कैसे करना है वो वीडियो बना दूं, तो दोस्तों आपको इस वीडियो के नीचे कमेंट करके बताना होगा कि सर आपके लिए जो नेक्स्ट वीडियो है उसको पब्लिश करना चाहिए, एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप कैसे करते हैं। तब मैं आपके लिए एक नेक्स्ट वीडियो भी लेके आऊँगा जिसमें मैं आपके लिए बताऊँगा कि इस भर्ती में आपके लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन फिलअप कैसे करनी है। ठीक है दोस्तों, तो यही था आज की वीडियो में दोस्तों। यहाँ पर आपके लिए मैंने CANTONMENTBOARDRECRUITMENT पोर्टल, ये है इसकी ऑफिशियल वेबसाइट। तो कैंटोनमेंट बोर्ड में दोस्तों जो भी वैकेंसीज निकलती हैं वो इसी पोर्टल पे आपके लिए अपलोड की जाती हैं। आप देखेंगे यहाँ पर काफ़ी सारी पोस्ट के लिए यहाँ पर वैकेंसीज निकली हुई हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि सभी पोस्ट के बारे में जानकारी लेना तो आप इस वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद में यहाँ पर भी आप देख सकते हैं दोस्तों, ये काफ़ी ज़्यादा पोस्ट के लिए यहाँ पर डिटेलमेंट दी गई है। ठीक है, तो यहाँ पर इस मतलब इंडिया में किसी भी कैंटोनमेंट बोर्ड में, कैंटोनमेंट में यहाँ पे दोस्तों जो भर्ती निकलती है उसके लिए आपको यहीं पर इसकी नोटिफिकेशन मिल जाएगी। तो आप देखेंगे ये जो भर्ती है दोस्तों वो Cantonment Board Almora के लिए है। अल्मोड़ा कहाँ पर है? उत्तराखंड में। ठीक है, तो बस आज की वीडियो में बस इतना ही था दोस्तों। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे YouTube channel ShivaOnline CLASSES को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों, कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।